नमस्कार, आप देख रहे हैं Dainik Bhaskar Uttarakhand uttarPradesh। मैं हूं आपके साथ Sapna Pandey. आइए डालते हैं एक नजर उत्तराखंड uttarPradesh की खबरों पर। 24 घंटे में 45 स्थानों पर वनाग्नि की घटनाएं। श्रीनगर में आग बुझाने के दौरान वन सरपंच सहित दो झुलसे। प्रदेश में बीते 24 घंटे में 45 स्थानों पर जंगलों में आग लगी। गढ़वाल में 16, कुमाऊं में 28 तो वनाग्नि की एक घटना संरक्षित वन्यजीव विहार में हुई। प्रदेश में वनाग्नि की अब तक कुल 446 घटनाएं रिपोर्ट हुई हैं। तो वहीं मंगलवार को वनाग्नि एवं आपदा प्रबंधन कार्यालय की ओर से जारी रिपोर्ट के अनुसार बीते 24 घंटे में गढ़वाल में आरक्षित वन क्षेत्र में 13 और सिविल वन पंचायत क्षेत्र में 3 स्थानों सहित कुल 16 वनाग्नि की घटनाएं रिपोर्ट की गई। इसी तरीके से कुमाऊं में भी आरक्षित वन क्षेत्र में 24 और सिविल वन पंचायत क्षेत्र में 4, कुल 28 स्थानों पर जंगलों में आग लगी, जिसमें कुल 75.5 हेक्टेयर वन क्षेत्र को नुकसान पहुंचा है। वहीं बाईस हजार रुपये आर्थिक क्षति का भी आकलन किया गया है। वहीं दूसरी ओर से श्रीनगर में वन सरपंच प्रमोद सिंह कांडीखाल वनाग्नि बुझाने के दौरान झुलस गए और फायर वॉचर सुरबीर लाल भी चोटिल हो गए। उत्तराखंड कांग्रेस में नवनियुक्तियों को लेकर घमासान, देवेंद्र यादव पर सौंपी गई असंतोष पर काबू पाने की जिम्मेदारी। कांग्रेस ने विधानसभा चुनाव की हार के बाद प्रदेश में बड़े बदलाव का निर्णय तो ले लिया, लेकिन इससे पार्टी में तकरीबन सभी वरिष्ठ नेता नाराज दिखाई दे रहे हैं। नए चेहरों पर खेला गया पार्टी का यह दाव मुश्किल साबित हो रहा है और यह तस्वीर आने वाले दिनों में साफ होगी, लेकिन फिलहाल असंतोष के थमने का ये नाम नहीं ले रहा, जिसके लिए प्रदेश प्रभारी देवेंद्र यादव 17 अप्रैल को उत्तराखंड दौरे पर आएंगे। पार्टी कोशिश कर रही है कि इस दौरान असंतोष पर काबू पाया जा सके। संघ प्रमुख मोहन भागवत ने पूर्णानंद आश्रम में की श्री गुरुचरण मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा, संतों से भी की मुलाकात। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सरसंघ चालक मोहन भागवत बुधवार को धर्मनगरी हरिद्वार पहुंचे और श्री पूर्णानंद आश्रम के 68वें वेदांत सम्मेलन में भाग लिया। उन्होंने कलखल स्थित श्री पूर्णानंद आश्रम कृष्ण निवास में श्री गुरुचरण की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा की। इसके बाद मोहन भागवत ने श्री गुरु मंदिर का लोकार्पण किया। तो वहीं इससे पहले मंगलवार को वह रायवाला देहरादून में गंगा तट पर स्थित आरो वैली आश्रम में जूना अखाड़ा के आचार्य महामंडलेश्वर अवधेशानंद गिरी से भी मुलाकात कर चुके हैं। उत्तराखंड कांग्रेस में बवाल, धारचूला विधायक हरीश धामी भाजपा में हो सकते हैं शामिल।
धारचूला के विधायक हरीश धामी के भाजपा में जाना लगभग तय माना जा रहा है। धारचूला, गोरीछाल व अन्य ब्लॉक अध्यक्षों सहित सभी ने कांग्रेस की प्राथमिक सदस्यता और पदों से त्याग पत्र दे दिया है। विधायक धामी देहरादून को निकल चुके हैं। साथ ही क्षेत्र में कांग्रेस छोड़ने वालों का सिलसिला जारी है। तो वहीं जब विधायक धामी से भाजपा में शामिल होने की बात पूछी गई तो उन्होंने स्पष्ट तो कुछ नहीं कहा, पर यह कहते हुए संकेत दिया है कि उन्हें जिताने वाली जनता और पार्टी के पदाधिकारी और कार्यकर्ता चाहेंगे वही वह करेंगे। बुलेटिन में आज के लिए बस इतना ही। जाने से पहले एक संदेश, कोरोना संक्रमण अभी खत्म नहीं हुआ है, तो इससे बचे रहने के लिए समय पर वैक्सीन लगवाएं, मास्क पहनें, सामाजिक दूरी का ध्यान रखें। और बाकी खबरों के लिए देखते रहिए Dainik Bhaskar Uttarakhand, uttarPradesh।